तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 25 अप्रैल 2020 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों का सीधा असर 12 में से 6 राशियों पर रहेगा। 6 राशि वालों को आज आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं। तो इन 6 राशियों में आज है वृषभ, कर्क, सिंह, वृश्चिक, धनु और मीन राशि वाले लोग। वहीं अन्य 6 राशि वालों को आज सितारों का साथ नहीं मिल पाएगा। तो आज वैशाख मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है, शनिवार का दिन है। आज का दिन मान है तेरह घंटा सात मिनट का और आज दिन की शुरुआत कृतिका नक्षत्र से होगी। आज सौभाग्य एवं शोभन नाम के दो शुभ योग रहेंगे और आज चंद्रमा का संचरण वृषभ राशि में होगा और आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के बावन मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के पैंतालीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। तो इस सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त में आप कोई भी शुभ नया या मांगलिक कार्य कर सकते हैं। किसी भी महत्वपूर्ण कार्य की शुरुआत करने के लिए यह समय, यह मुहूर्त सर्वश्रेष्ठ है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा सायंकाल पाँच बज के पैंतालीस मिनट से आरंभ होकर के तो शाम सात बज के तीस मिनट तक अशुभ समय रहेगा। तो इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ व नया कार्य आरंभ करने से बचें। और आज राहु काल रहेगा प्रातःकाल नौ बज के दो मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातःकाल दस बज के चालीस मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान किसी भी प्रकार की नई वस्तु वस्तु की खरीदारी या प्रॉपर्टी से संबंधित कोई कार्य आपको नहीं करना चाहिए और किसी भी प्रकार का लेन देन करने से भी इस समय अवधि में आपको बचना चाहिए। और आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में, तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा भी करने से आप बचें। तो आज जो है शनिवार का दिन है, जो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार न्यायाधीश कहे जाने वाले भगवान शनि देवता को समर्पित है। तो जीवन में हर प्रकार के दुख, संकट, दुर्घटना और व्याधियों से बचने के लिए शनिवार के दिन भगवान शनि देवता की विशेष पूजा आराधना या शनिवार का व्रत हमको करना चाहिए। और जिनकी राशि के ऊपर शनि ग्रह का प्रभाव हो, ढैया शनि का प्रभाव हो, साढ़े साती का प्रभाव हो अथवा अंतरदशा महादशा शनि की चल रही हो, तो उन्हें भी शनि देवता की पूजा आराधना या उपासना आज के दिन अवश्य करना चाहिए। तो आज आपकी जन्म राशि के अनुसार भगवान शनि देवता की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए कुछ खास व सरल से उपाय हम आपको बताएंगे, जिससे आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा और आपके जीवन में आने वाली समस्याएं भी दूर होगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप आज तर्क संगत रहेंगे, व्यावहारिक रहेंगे, जिसके कारण पेशेवर ही नहीं निजी जिंदगी में भी आपको बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। और उन लोगों के लिए समय अनुकूल होगा जो विदेशों से संबंध बना करके बिजनेस या कोई काम करना चाहते हैं या दूर से जिनका संबंध बना हुआ है, ऐसे लोगों की आमदनी में वृद्धि होने की पूरी संभावना आज रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके व्यवहार में आक्रामकता आ सकती है। आपको किसी भी बात को लेकर ज़्यादा उम्मीद करने से इस दौरान बचना चाहिए। अति किसी भी चीज़ की खराब होती है। आपको सलाह यह दी जाती है कि परिस्थितियों को समझते हुए भी आपको आज आगे बढ़ना चाहिए। भावनाओं में बहकर कोई फैसला या कोई काम करने से आज बचना चाहिए। आज लाइफ की हम यदि हम बात करें तो कुल मिलाकर कहा जाए तो रोमांस के लिए आज का समय ठीक है और अपने जीवन साथी को खुश करने के लिए आप आज हद से ज़्यादा रचनात्मक भी हो सकते हैं। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो यह समय उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो अपने शौक और अपने पैसों में तब्दील अपने शौक को करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत से अवसर इस दौरान आपके दरवाजे पर दस्तक दे सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज मानसिक रूप से चिंताएं आज आपके ऊपर हावी रह सकती हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की चिंता किए बगैर आज आपको काम करना चाहिए। तनाव मुक्त होकर के काम करते रहना चाहिए। मानसिक रूप से आप भी स्वस्थ रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के समीप तेल का आटे का दिया जलावे, शनि देवता को तेल से स्नान करावे, काले वस्त्र अर्पण करें। एक काले वस्त्र में काले उड़द, काले तिल रख करके अर्पण करें, पुष्प की माला अर्पण करें और भगवान शनि देवता को मिठाई का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बना करके द्रव्य दक्षिणा आदि रखें, कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के बीज मंत्र का ओम शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि माता के साथ आपके संबंधों में सुधार रहेगा और छोटे भाई बहनों से लाभ मिल पाएगा। आपके रिश्तों की यदि बात की जाए तो इस दौरान आपको अपने भाई बहनों और परिवार से सहयोग समर्थन मिलेगा, जो आपकी खुशी का कारण बनेगा। पेशेवर जीवन में आप रचनात्मकता और कल्पना के शिखर पर रहेंगे, कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं एक चीज़ जिसका आपको आज ध्यान रखना है वह एक समय से एक से ज़्यादा काम करना, यानी एक समय में एक से अधिक काम करना आज आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इसकी वजह से आपके काम में कमियां भी आ सकती हैं और आपकी ऊर्जा बेकार हो सकती है। अपने खर्चों का प्रबंधन करना आपके लिए इस दौरान बहुत ही ज़रूरी रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने जीवन साथी को खुश करने के लिए आपको आरामदायक स्थिति से बाहर निकलने की आवश्यकता है। ऐसा करना आपके लिए कठिन भी होगा, लेकिन इससे आपके रिश्ते में ज़बरदस्त सकारात्मक बदलाव आपको देखने को मिल पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आपके भाई बहनों की बात यदि की जाए तो छोटे भाई बहनों से बेहतरीन परिणामों की आप उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन बड़े भाई बहनों से इस समय किसी प्रकार की उम्मीद करना आपके लिए ठीक नहीं है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो कोई भी समस्या होने पर तुरंत आपको डॉक्टर आदि से परामर्श लेना चाहिए। समय रहते ही अपना इलाज आपको करवाना चाहिए। छोटी मोटी कोई समस्या हो तो आज आपको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के बाद भगवान शनि देवता के समीप तेल का आटे का दिया जलावे, शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवे, यज्ञोपवीत अर्पण करें, काले वस्त्र और काली ध्वजा उनके मंदिर के शिखर पर चढ़ावे और शनि देवता को ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको अनुकूल परिणामों की आज प्राप्ति हो पाएगी और सामाजिक स्तर पर आपका मान सम्मान बढ़ पाएगा। ग्रहों के राशि परिवर्तन की स्थिति से यह पता चलता है कि आपके जीवन में नए अवसर आपको मिलेंगे और आपको धन लाभ होने के योग बनेंगे। आपकी मुलाकात पुराने मित्रों या रिश्तेदारों से हो सकती है, जिससे आपको खुशी मिलेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके करियर में उतार चढ़ाव आ सकता है और आप आसानी से हार मान सकते हैं, लेकिन आज आपको यह बात समझना चाहिए कि ज़िंदगी में आने वाली परेशानियां आपको ज़्यादा परिपक्व ही बनाती है, इसलिए लगातार काम करते रहें और कभी ना हार मानने की अपनी ताकत को यथावत बनाए रखें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपको अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की ज़्यादा आज कोशिश करना चाहिए, इससे आपके रिश्तों को मजबूती मिलेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो पेशेवर वित्त मामलों से जुड़े किसी भी तरह का गलत निर्णय निर्णय लेने से आज आपको बचना चाहिए। किसी भी फैसले तक पहुंचने से पहले वास्तविक स्थिति पर नज़र अवश्य डालना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आप नियमित दिनचर्या का पालन करें और योग प्राणायाम आदि का सहारा लें तो इससे आपका शरीर चुस्त दुरुस्त रहेगा, आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावे, शनि देवता को शुद्ध जल से स्नान करावे, पुनः कच्चे दूध से स्नान करावे, फिर शुद्ध जल से उनको स्नान करावे। उसके पश्चात शनि देवता को काला वस्त्र अर्पण करें, पुष्प की माला अर्पण करें और एक काले वस्त्र में काले तिल, काले उड़द, थोड़ा लोहा रख करके शनि देवता के सामने रख देवे और एक श्रीफल पर स्वास्तिक बना करके पुष्प रखें। कुछ दक्षिणा आदि रख करके शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय आपके लिए मिले जुले परिणामों से भरा हुआ रहेगा, दिलचस्प भी रहेगा। निजी जीवन की यदि बात की जाए तो कुछ सकारात्मक बदलाव आने की पूरी संभावना आपके लिए रहेगी और आपको कई स्रोतों से धन लाभ के योग बनेंगे। आपकी विलासिता और सुखों में इस समय बढ़ोतरी हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। हालांकि इस समय अवधि के दौरान आपकी इच्छाएं बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, महत्वाकांक्षाएं आपकी ज़्यादा हो सकती है, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि इच्छाओं के वशीभूत नहीं होकर के आज आपको काम करना चाहिए, क्योंकि एक इच्छा पूरे होने पर दूसरी इच्छा जागृत हो जाती है और अंत में अकेलेपन के अलावा आपके हाथ कुछ भी इससे नहीं लग पाएगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपकी निजी ज़िंदगी और रोमांस की यदि बात की जाए तो आप इस दिन के दिन, दिन में आगे बढ़ने और शब्दों का इस्तेमाल करने के बारे में आज सतर्क रहें। सावधानी पूर्वक कार्य व्यवहार आप करेंगे तो लाइफ आपकी काफ़ी बेहतर चलेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए खान पान पर थोड़ा सा संयम आप रखेंगे तो स्वास्थ्य आज आपका बेहतर रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज मन लगा करके किसी भी कार्य को आप करेंगे तो उसमें अच्छी सफलता हासिल कर लेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग आप कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक प्रयोग करेंगे तो आज आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावे और शनि देवता को तेल से स्नान करावें। पुनः गंध पुष्प अक्षत के द्वारा शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। शनि देवता को ऋतुफल और हलवे का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल अर्पण करें, उसके ऊपर स्वास्तिक बनावें, कुछ द्रव्य दक्षिणा रखें और शनि देवता के मंदिर में अनाज का दान करें। कर्पूर से शनि देवता की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको मानसिक शांति आज मिल पाएगी और विचारों में आज आपके स्पष्टता बढ़ेगी। इस समय अवधि के दौरान आपका आर्थिक जीवन भी सुधर सुधरेगा और आपको कई स्रोतों से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। अचानक धन लाभ के योग भी इस समय आपके लिए बन सकते हैं। इसके साथ ही इंटरनेट इंटरनेट आदि से भी आपको किसी शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको अपने नजरियों को लेकर स्पष्ट होने की ज़्यादा आवश्यकता रहेगी। किसी भी तरह के टाल मटोल से बचने की आवश्यकता है। छोटे भाई बहनों के साथ कुछ मतभेद आपके उत्पन्न हो सकते हैं, तो उनसे बातचीत करते दौरान स्पष्टतावादी रवैया अपनाएं। आपको अपने आक्रामक रवैये पर आज काबू रखने की विशेष आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने जीवन साथी के प्रति बहुत ही संवेदनशील आप रहेंगे, जिसके चलते आपके जीवन में बहुत ही खुशियां बढ़ेगी। यह समय अपने शौक को पूरा करने के लिए बहुत ही अच्छा समय है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यापार व्यवसाय में ज़्यादा आशावादी आपको नहीं बनना चाहिए। वास्तविकतावाद की तर्ज पर आपको काम करना चाहिए। यह समय वैसे आपके लिए काफ़ी अच्छा सिद्ध हो सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपको मानसिक और शारीरिक दोनों प्रकार से सुखों की प्राप्ति होगी। आपका स्वास्थ्य आज एकदम बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें, शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें और शनि देवता को मिठाई और ऋतुफल का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बना करके कुछ द्रव्य दक्षिणा रखें और आज शनि देवता की प्रसन्नता के लिए गरीबों को वस्त्र, धन आदि देकर के संतुष्ट करें और यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय आपके लिए ऊर्जादायक समय रहेगा, जिससे आप जीवन में आने वाले उतार चढ़ाव और चुनौतियों को आसानी से हल कर पाएंगे। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आप आगे कदम बढ़ाएंगे और ऐसा करने के लिए आपके अंदर किसी भी तरह की हिचकिचाहट आज नहीं रहेगी। आत्मविश्वास का स्तर काफ़ी अच्छा रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय आपके लिए भावनात्मक भी रहेगा, क्योंकि कुछ अतीत की यादें आपकी आंखों के सामने आज आ सकती है और आपको संवेदनशील बना सकती है। इस समय जो है भावनाओं में बहकर आपको किसी भी तरह का कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए, किसी भी प्रकार का कोई कार्य नहीं करना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपनी भावनाओं को अपने जोड़ीदार से साझा करना चाहिए। इससे साथी का आपके प्रति विश्वास बढ़ेगा और दाम्पत्य जीवन में आपके स्थिरता और मजबूती बनी रहेगी।
आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके करियर पर यदि नज़र दौड़ाई जाए तो राहु ग्रह जो है आपको विभिन्न प्रकार की तरकीबों से आगे बढ़ाने में काफ़ी मददगार साबित होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज संतान की ओर से आप थोड़े से चिंतित हो सकते हैं, अतः उनके स्वास्थ्य की ओर आज आपको ध्यान देने की विशेष आवश्यकता रहेगी। वैसे आपका स्वयं का स्वास्थ्य आज वैसे सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और शनि देवता के मंदिर में तेल का दान करें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा शनि महाराज की पूजा कर लेवे, शनि देवता को काला वस्त्र अर्पण करें और एक काले वस्त्र में काले तिल, काले उड़द और लोहा रख करके उसे शनि देवता के सामने रख देवे और शनि देवता को मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बनावे, उसके ऊपर पुष्प रखें, कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें और यथाशक्ति शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। कई स्रोतों से आपको धन लाभ के योग बनेंगे। यदि आप लंबे समय से कोई प्रोजेक्ट या काम शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए समय बिल्कुल अनुकूल रहेगा, क्योंकि इस समय आप रचनात्मकता के शिखर पर भी रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके व्यक्तित्व और आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण आप ऐसे फैसले ले पाएंगे जिन्हें लेने में आपको कोई परेशानी आती रही है। आपके पारिवारिक जीवन में कुछ उथल-पुथल आज हो सकती है, जिसके कारण आप मानसिक रूप से थोड़े से परेशान भी हो सकते हैं। इसलिए आज आपको धैर्य धारण करते हुए काम करना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जो लोग जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं उन्हें इस समय कोई अच्छे अवसर या उनकी तलाश पूरी हो पाएगी। आज आपकी झिझक दूर हो जाएगी, बात आप स्पष्ट रूप से कर पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो समय समय पर आपके अधिकारी वर्ग आपके काम को परखेंगे और यदि वह सही निकला तो आपको प्रोत्साहन भी मिलेगा और पदोन्नति भी प्राप्त होगी। अन्यथा आपको समस्याओं से आज परेशान भी होना पड़ सकता है। इसलिए आज हर काम को ईमानदारी से करने का प्रयत्न करें। आप जिस किसी भी क्षेत्र में काम कर रहे हों उसमें ईमानदारी से काम करेंगे तो अपने काम में अवश्य ही आप सफल रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज अपने स्वास्थ्य को लेकर आपको लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतना चाहिए। खास करके अपनी आंखों के प्रति आज आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका भूरा रंग है। भूरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें, शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें और शनि देवता के मंदिर में अनाज अर्पण करें, पुष्प की माला शनि देवता को अर्पण करें, एक पान का बीड़ा अर्पण करें और एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बनावें, उसके ऊपर एक पुष्प रखें, कुछ द्रव्य दक्षिणा रखें और कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के बीज मंत्र ओम शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अपने बड़े भाई बहनों से आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो पाएगी और आपका मनपसंद काम भी पूरा हो जाएगा। आवश्यकता होने पर वे आपकी आर्थिक रूप से मदद भी करेंगे और इससे आपके मन में उनके प्रति सम्मान और अधिक बढ़ जाएगा। आज घर परिवार जनों का सहयोग आपको मिलता रहेगा, जिससे कार्य क्षेत्र में आप मन लगा करके काम कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको अत्यधिक खर्च करने से आज बचना चाहिए, अपने खर्चों पर नज़र बनाए रखना चाहिए, क्योंकि जैसे ही इस समय हम आगे बढ़ेंगे आपकी राशि का स्वामी क्रूर ग्रह राहु के साथ युति बनाएगा। इस दौरान आपको अनचाहा खर्च भी करना पड़ सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप निडर रहेंगे, अपने जीवन साथी के साथ अपनी भावनाएं साझा करने में नहीं हिचकिचाएंगे। ऐसा करना आपके रिश्तों के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप अपनी वर्तमान कार्य क्षेत्रों या नौकरी आदि बदलने का प्रयत्न कर सकते हैं और आप में से कुछ लोगों को इस काम में सफलता भी प्राप्त हो सकेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आज आपको योग, ध्यान, प्राणायाम आदि करना चाहिए या आपको खान पान में संयम भी रखना चाहिए। स्वच्छता का विशेष करके आपको ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें और शनि देवता को पंचामृत से स्नान करावें, पुनः चंदन के जल से उनको स्नान करावें, शुद्ध जल से स्नान करावें, यज्ञोपवीत अर्पण करें, काले वस्त्र अर्पण करें और गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। शनि देवता को हलवे और मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बनावें, उसके ऊपर पुष्प रखें और कर्पूर से श्रद्धा पूर्वक शनि महाराज की आरती उतारें और यथाशक्ति शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय महिला वर्ग के लिए बहुत ही बेहतरीन रहेगा जो लंबे समय से आर्थिक स्वतंत्रता की कोशिश कर रही है, क्योंकि इस समय अवधि में उनको कई अवसरों की प्राप्ति होगी। यह स्थिति जो है आपके लिए काफ़ी अनुकूल कही जा सकती है। जो लोग व्यापार व्यवसाय करते हैं उनको विशेष मुनाफा इस समय अवधि में मिल पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको अपने विचारों और जानकारियों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ साझा आज करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आप अपने कंफर्ट जोन से चले जाते हैं और अपने विचारों को दबा लेते हैं, जिससे कई अवसर आपके हाथ से भी निकल जाते हैं। तो आज आपको किसी भी अवसर को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो कई बार आप में जिद्दीपन और आलोचक नज़र आ सकता है। छोटी छोटी बातों को भी आप तूल दे सकते हैं। ऐसा करना आपके रिश्तों के लिए ठीक नहीं है। ऐसा करने से आज आपको विशेष रूप से बचना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज कार्य क्षेत्र में आपका कुटुंब आपका साथ देगा और आपके व्यापार में आप मदद उनकी ले पाएंगे, जिससे अच्छी उन्नति कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो समय समय के अनुसार आपको योग ध्यान का सहारा लेना चाहिए, शारीरिक एक्सरसाइज आदि जारी रखना चाहिए, जिससे कि शरीर आपका चुस्त दुरुस्त बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का आटे का दिया जलावे, शनि देवता को तेल से अभिषेक करावे, पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके शनि देवता को यज्ञोपवीत और काले वस्त्र अर्पण करें, ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बनावें, उसके ऊपर पुष्प रखें, कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें और शनि देवता की प्रसन्नता के लिए आज गरीबों को वस्त्र, धन आदि देकर के संतुष्ट करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। ग्रह नक्षत्रों की चाल से पता चलता है कि इस दौरान आपकी भावनाएं तुरंत कार्य रूप में परिणत हो पाएगी। यह समय निश्चित रूप से उन लोगों के लिए अच्छा रहेगा जो विदेश विदेशों से धन लाभ की उम्मीद लगाए बैठे हैं या जो विदेशों में नए अवसरों की तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं या व्यापार व्यवसाय संबंधित कोई काम करते हो, उन लोगों को विशेष लाभ के आज योग बनेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। हालांकि आपको जल्दबाजी में कोई निर्णय लेने से आज बचना चाहिए। आपके ऊपर इस समय अच्छा प्रभाव इससे रहेगा।
आप काम को लेकर खुद में एक ऊर्जा महसूस करके लेकिन ऊर्जा महसूस कर पाएंगे, लेकिन आज तर्क संगत आपको बने रहना चाहिए। आज विशेष करके भावनाओं में बहकर कोई निर्णय आपको लेने से बचना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम जीवन में इस समय आपको कई अच्छे फल की प्राप्ति होगी। आप रचनात्मक भी रहेंगे, रोमांटिक भी रहेंगे, जिसके चलते आपका साथी आपसे काफ़ी संतुष्ट रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि कोई पारिवारिक केस या विवाद चलेगा तो या मुकदमा आदि दर्ज होगा तो उसमें जीत आपके ही पक्ष में रहेगी। किसी प्रकार से शत्रुओं से आपको आज हानि नहीं हो पाएगी। आज ग्रहों की स्थिति पूरी तरह से आपके पक्ष में रहेगी, जिससे व्यापार व्यवसाय में भी अच्छा मुनाफा आप प्राप्त कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज पहले की अपेक्षा शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। तो बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें और शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक पूजा करें। शनि देवता को एक काले वस्त्र में काले उड़द, काले तिल और लोहा रख करके दान करें। अन्न का दान करें। ऋतुफल मिठाई भोग के रूप में अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बनावें, उसके ऊपर पुष्प रखें और कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज म्यूजिक आदि जैसे कामों को यदि आप सही समय नहीं दे पा रहे थे तो इस दौरान आपको इन कामों को करने के लिए समय मिल पाएगा। इन क्षेत्रों में जुड़े हुए लोग आज सफल रहेंगे। ऐसा करके आपकी छुपी हुई क्षमता उभर करके बाहर आएगी। इस दौरान आपको अपनी प्रतिभा और विचारों को भुनाने का पूरा पूरा अवसर मिल पाएगा। आप जिस किसी भी क्षेत्र में काम कर रहे होंगे उसमें आपको आज अच्छे अवसरों की प्राप्ति होगी और लाभ के योग आज आपके लिए प्रबल बनेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज आप चिंतित ज़्यादा हो सकते हैं और जीवन के कई क्षेत्रों में आपको परेशानियां आज हो सकती हैं। इसलिए आपको सुझाव यह दिया जाता है कि इस दौरान किसी भी तरह का महत्वपूर्ण कोई निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए और जल्दबाजी में काम करने से बचना चाहिए। इसलिए आशावादी आप बने रहें, योग और ध्यान को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं तो इससे आपका मन एकाग्र रहेगा, काम में मन लगा करके आप कार्य को पूरा कर पाएंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो कई बार अपनी भावनाओं को छुपाने की कोशिश भी आप कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके पार्टनर को महसूस यह होगा कि आप अपने जीवन में उन्हें जगह नहीं दे पा रहे हैं, तो ऐसा करने से आज आपको विशेष रूप से बचना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज मंगल ग्रह के छठे भाव में उपस्थिति होने के कारण प्रॉपर्टी आदि विवाद की ओर इशारा कर रही है। इसका तात्पर्य यह है कि यदि आपकी कोई प्रॉपर्टी है तो उसके झगड़े में पड़ने की संभावना ज़्यादा रहेगी, इसलिए आज किसी भी प्रकार के विवाद में पड़ने से आपको बचना चाहिए और धैर्य धारण करते हुए कार्य व्यवहार करने की विशेष आज आपको आवश्यकता रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज चिंता और तनाव की वजह से आपको स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याएं पैदा हो सकती है, तो आज तनाव मुक्त आपको रहना चाहिए। अपनी दिनचर्या में आज आपको योग ध्यान को सम्मिलित करना चाहिए, जिससे शारीरिक और मानसिक रूप से आप स्वस्थ बने रहें, किसी प्रकार का तनाव आपको नहीं रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें, शनि देवता को तेल से स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक शनि देवता की पूजा कर लेवें और शनि देवता को ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल अर्पण करें, कर्पूर से श्रद्धापूर्वक शनि देवता की आरती उतारें और आज शनि देवता की प्रसन्नता के लिए गरीबों को वस्त्र और धन आदि दे करके संतुष्ट करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय भाई बहनों के साथ वक्त बिताने का बेहतर समय है। निजी और पेशेवर जीवन में लाभ की प्राप्ति के योग बनेंगे। आपको नए नए अवसरों की प्राप्ति के योग बनेंगे और जीवन में सुख सुविधाओं का आगमन हो पाएगा। इसके साथ ही आपको अपने परिवार का प्रेम और सहयोग भी मिलता रहेगा, जिससे कि कार्य क्षेत्र में आप मन लगा करके काम कर पाएंगे और अच्छे से आप उन्नति कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय अवधि के दौरान आपके मिजाज और भावनाओं में असंगतता देखी जा सकती है, जिसके कारण आपका साथी भी आज आपसे भ्रमित हो सकता है और व्यक्तिगत संबंधों में उतार चढ़ाव इससे हो सकता है। इसलिए आपको सुझाव दिया जाता है कि साथी के साथ बात करते वक्त आपको आज स्पष्टतावादी होना चाहिए, स्पष्ट बात करना चाहिए। आज विशेष करके किसी को भ्रमित करने की कोशिश आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, वरना आपको कोई बड़ा नुकसान भी इससे हो सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें, आपके निजी जीवन की यदि बात की जाए तो आप इस समय रचनात्मकता के शिखर पर रहेंगे।
जो कि आपके पार्टनर को सरप्राइज कर सकता है। इससे पार्टनर के साथ आपका सामंजस्य और भी सुधर जाएगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो राहु ग्रह के द्वारा धन लाभ थोड़े समय के लिए तो रहेगा, अच्छी बात है, लेकिन लंबे समय तक इस पर निर्भर रहना आपके लिए अनुकूल नहीं रहेगा। फिर भी यह कहा जा सकता है कि राहु ग्रह आपको आर्थिक तौर पर परेशान बिल्कुल नहीं करने वाला है। फिर भी आप पूरी मेहनत मन लगा करके करेंगे तो कार्य क्षेत्र में काफ़ी सफल रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको खान पान में थोड़ा सा संयम रखना चाहिए। एकदम सादा और सात्विक आहार आपको लेने का प्रयत्न करना चाहिए, जिससे कि शारीरिक स्वास्थ्य आज आपका बेहतर रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका सुनहरा रंग है। सुनहरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दिया जलावें, आटे का दिया जलावें और शनि देवता को पंचामृत से स्नान करावे, चंदन के जल से स्नान करावे, गुलाब के जल से स्नान करावे। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके शनि देवता को यज्ञोपवीत और काले वस्त्र अर्पण करें और शनि महाराज को ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर स्वास्तिक बना करके कर्पूर से शनि महाराज की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और आज शनि देवता की प्रसन्नता के लिए गरीब व असहाय व्यक्तियों की यथाशक्ति अपनी सामर्थ्य के अनुसार धन, वस्त्र आदि देकर के सहायता करें और यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।